प्रेस दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब आपडेट बॉल्टिवूट के सबसे पॉपलर चैट शो कॉफी विद करन में हमने कई सारे कंफेशन्स देखे हैं जहां हर एक सीजन में कोई ना कोई बिग स्टार एक नया खुलासा करते हुए नज़र आता है कभी कभी ये खुला से कई सारे कॉंट्रिवर्सी भी क्रेट कर देते हैं आप सभी को याद होगा ही हादिक पांजया का कॉंट्रिवर्सी जहां इस कॉंट्रिवर्सी से हादिक पांजया के लाइफ में कई सारे प्रॉब्लम क्रेट हो गयते हैं वही हमने इस शो में सलमान खान से लेकर प्रियांका चोपरा जोनस ने इस शो में कई सारे खुलासे किये है तो चलिए आएए दिखाते हैं बॉलिवूड एक्टर्स वांके कंफेशन के बारे में वही जब सल्मा ने इस शो में अपने वर्जिनीटी का खुलासा किया था तब वो न्यूस काफी तेजी से फैल गया जहां ये शो में सल्मा ने ये कहा कि वो वर्जिन है और खुद को बचा रहे हैं चाली करने से वेल सल्मा ने ये भी बताया कि आज भी उनके डैड उने थपढ़ माते हैं अगर उन्होंने कोई गल्ती किया तो वही आप बात करते हैं देशी गल्याने की प्रियंका चुपड़ा जोनस की जहां प्रियंका कई बार ये शो में आ चुकी है नहीं प्रियांका ने अपने sexual life के बारे में confess किया था जो कि काफी shocking की बात थी वहीं प्रियांका ने ये खाहा था कि उन्होंने अपने ex boyfriend को case किया था post breakup के बाद वहीं आपको याद होगा जहां काफी विद करन में रनवी कपूर और रनवी सिंग साथ में आये थे जहां करन ने ये पूछा था रनवी कपूर से क्या आप अपने friend के girlfriend के साथ सोए है तब रनवी कपूर ने हां बोला था जो ये बाद सुनकर रनवी और उनके साथ आये अरजुन कपूर भी काफी शौक हो गए थे जहीं अरजुन ने जब उनसे पूछा कि आप कभी अपने ex girlfriend के साथ सोए है तब रनवी ने ये बोला था कि नहीं वहीं रनवी कपूर का ये confession काफी viral भी हुआ था वही सोनम कपूर ने भी ये शो में कई सारे खुलासे करते हुए नजर आई है जहां सोनम कपूर ने सबसे बड़ा खुलासा ये किया था कि काफी विक करन शो उनको पसंद नहीं है क्योंकि जब भी वो ये शो में आती है और खुछ खेती है तो उन्हें बहुत ब्रादा क्रिटिसिजम मिलता है वैल ये था आज का हमारा स्पेशल रिपोर्ट वैसे ऐसे करी सारे कन्फेशन से जो की वॉल्यूड स्रार ने ये शो में किये थे तो आप हमें बताइए कि आपको कौन सा कॉन्टुवर्सी अब भी तक याद है